प्रास फोर्थ गुड मॉर्णिंग हम इससे पहले पढ़ रहे थे चेप्टर ट्वेल और चेप्टर ट्वेल जो था वो कौन सा था हमारा डिस्पोजल ओफ दा वेस्ट इसमें हम लोग यह पढ़ रहे थे दा थ्री आर्स तो मैंने आप लोगों को बताया था कि थ्री आर्स क पढ़ेंगे कि Reduce, Reuse और Recycle क्या है? Reduce First of all, we must think of ways to produce less waste कि सबसे पहले हमें यह सोचना होगा कि कम से कम कच्रा कैसे हो? ठीके, इसके बारे में हमें जरूर सोचना है कि कम से कम कच्रा कैसे हो? Use products with less packaging ठीके, तो कम जो packaging वाले उत्पाद है ठीके, उसका उप्योग करना है ठीके, Select items whose packaging can be reused और refeed कि कुछ चुनिंदा जो items है, उसी को packing करना चाहिए और packing भी उसकी ऐसी होनी चाहिए कि उस packing का हम use प्रियोग दूसरे काम में कर सके Avoid using disposable plates, cups and paper napkins कि हमें जो disposal plates से, cups से और जो paper napkin है उसका use नहीं करना चाहिए ठीके, Donate old books, हमें पुरानी किताबे दान में दे देनी चाहिए Next आता है, Reuse Reuse means to use again तो reuse का मतलब क्या है कि पुनहा उप्योग में लाना ठीके, तो पुनहा उप्योग में लाना, किसे लाना जो चीज वेस्ट होती है, उस वेस्ट मैटेरियल का हम दूसरे कामों में उप्योग ला सकते हैं जैसे प्लास्टिक, जार्स, कैन्स और बॉक्सेज इन चीजों का उप्योग हम दूसरे चीजों में कर सकते हैं A waste can be made by using an old bottle तो हम पुरानी जो बॉटल होती है, उस पुरानी बॉटल का use किसमें कर सकते हैं गुलदस्ता बनाने में Old boxes can be used for storing things और जो पुराने जो बॉक्सेज जो डब्बे हैं, उस डब्बे का उप्योग हम क्या कर सकते हैं घर का समान रखने में कर सकते हैं, ठीक है Paper bags can be made from old newspapers, जो हमारे अकबार हैं ठीक है, उसका हम उप्योग क्या कर सकते हैं, paper bags बनाने में कर सकते हैं, ठीक है Recycle, recycling means to convert the waste, recycling क्या है, कि जो कच्रा है, उस कच्रे को बदलना किस में बदलना, valuable materials में, ठीक है, मुल्यवान बस्तु में बदलना क्या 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 आता है, recycle, अता पुन्हा उत्पाद है, ठीक है waste paper is recycled to make newsprint and notebooks, अब देखो कि जो paper, जो रद्दी होते हैं, ठीक है उसका हम क्या कर सकते हैं, recycled करके, हम उसका जो अकबार बनता है, जो paper बनता है ठीक है, अकबार, उसमें हम उसको बदल सकते हैं, ठीक है, तो अकबार को छापने में, ठीक है, और notebook बनाने में भी हम पुराने कागज का use कर सकते हैं, ठीक है, new cans and jars are made from steel or glass by melting them कि जो पुराने जो steel है और जो glasses है, इसे melt करके, हम क्या बना सकते हैं, can और jar ठीक है, इसी तरह से garbage can also be used to produce power, कि जो कच्रा है, उसका उप्योग, हम उर्जा उत्पादन में भी कर सकते हैं, तो इस तरह से देखो, कि जो recycle है, वो उससे कितने फायदे हैं, तो recycle से क्या होता है, एक तो हमारा जो natural resources है, ठीक है, उसकी बचत होती है, ठीक है, साती सात में, reduces, land filling, ठीक है, कि जो कच्रा हम लोग मैदान में फेकते हैं, वो भी क्या होता है, कम होता है, ठीक है, save energy, इससे हमारी उर्जा की बचत होती है, और साती सात में, इससे pollution भी कम होता है, ठीक है, next topic है आपका e-west, e-west क्या है, the discarded electronic devices like batteries, cell phones, wires, electrical gadgets from the e-west, अब जैसे अनावश्यक electronic items जो हमारे घर में, कौन-कौन सी जैसे, battery है, cell phone है, wires है, electrical, मतलब बिजली के समान है, ये सब क्या है, e-west है, ठीक है, the harmful chemical in them, like lead and cadmium, cause a lot of pollution, और जो जितने भी electronic जो device है, जैसे battery, cell phones, wires, ये सब क्या है, एक harmful chemical है, और इसे बहुत ज़्यादा क्या होता है, प्रदुशन होता है, so we must try to recycle, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, इसके पुनह उत्पादन पर, पुनह उत्पादन करना चाहिए, ठीक है, पुनह उत्पादन करने की कोशिश करनी चाहिए, या फिर इसे हम एक बड़ा जो मैदान है, ठीक है, जो की काफी गहरा होता है, उसमें क्या करना चाहिए, डंप करना चाहिए, ऐसे वैसे नहीं फेगना चाहिए बहार, ठीक है ना, एवरी इंडिविजल मस्ट ट्राइ टू कंट्रोल दा वैस्ट प्रोडूस्ट, ठीक है, तो प्रत्यक नागरी को क्या करना चाहिए, कम से कम कच्रा करना चाहिए, एडंप इट्स प्रोपर्ली, ठीक है, और इसे क्या करना चाहिए, सही जगे पर क्या करना चाहिए, डंप करना चाहिए, लार्ज स्केल डिस्पोजल इस कंटेक्टेड बाई मुन्सिपल कॉर्परेशन, और बड़े इस तर पर जो कच्रा होता है, उसके रख रखाओं का कारिय कोन करता है, मुन्सिपल कॉर्परेशन, और हमें उनके साथ क्या करना चाहिए, कॉर्परेट करना चाहिए, ठीक है, सफाई में, तो हमें क्या करना चाहिए, कि जो मुन्सिपल कॉर्परेशन है, उनके साथ में कॉर्परेट करना चाहिए, ताकि हमारे आस पास का जो भी छेत्र है, वो साफ रहे, स्वस्थ रहे, ठीक है, तो ये चप्टर समाप्त होता है, और नेक्ष्ट क्लास में हम लोग इसकी एक्सरसाइस करेंगे, ठीक है, ओके स्टुडेंट्स, एवन एज़ दे,